हेलो एब्रीबन कैसे हैं आप सभी लोग मैं तो बहुत बढ़िया हूँ आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे दोस्तों आज मैं आप राजिता के नीले फूर लोगा सेवन कैसे करें मुटापा कम करने के लिए आज मैं आपको बताऊंगी वीडियो बहुत चोटी सी है पूरे वीडियो लाश्ट तक जरूर देखेगा दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक कॉमेंट शेयर करके बताएं मेरे वीडियो कैसे लगती है आपको दोस्तों मैंने पिछले कुछ वीडिय बहुत ही भूदर होते हैं कलर सोते हैं और इनका हमशेट में बहुत ही खाश है ऑपरीयो गहादे हैं तो बहुत ही प्लीने देते हैं और अगर में अधूरे शच्राइब क्या ब्यूटीं कैईnocर्ण में कई ऐसी बीमारियां होती हैं जिनमें ये बहुत ही लापकारी सिद्ध हुए हैं तो आए दोस्तों जानते हैं कि अपराजिता की फूलो का इस्तमार हम कैसे करें मोटापा कम करने के लिए दोस्तों अपराजिता के पांच फूल ले लिजिए और इन अच्छे से धूल जब यह गुनगुना हो जाए तो इन फूलो को उसमें डाल दीजी और फिर आप इसे पांस या साथ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकाईए फिर निचान लीजी और छान की नमें हो सकी शहद मिलाकी और आप इनका सेवन अगर नियमित रूप से करेंगे तो आप देखेंगे आपके बोड़ी में फर्क जरू नजर आएगा आपको पहले से आपका सरीर हलका लगेगा और दोस्तों अपराजिता के फूलों में एंटी ऑक्सिडेंट की मात्रा बहुत ही भरपूर पाई जाती है जिनका सेवन करने से हमारे सरीर में बहुत ही फायदा मिलता है दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें ताकि में लेक्स्ट वीडियो जब भी मैं डालू तो आपको नोटिफिकेशन उसकी मिलती रहें ओके दोस्तों बाई बाई एंज्वाई करिए मेरे इस झालू आपी जए है झालू उस्मुषा लिड़ाण बपको शक्राइब को करेंग मेरे आपको गालू रो झाल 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 झाल